नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HP Study Hub में। इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ एक इंपॉर्टेंट एडवर्टाइजमेंट के बारे में, जिसको रिलीज़ किया गया है Himachal Pradesh public service commission Shimla की तरफ से। इस एडवर्टाइजमेंट का इंतज़ार सभी स्टूडेंट्स को काफ़ी बेसब्री से था, तो इसलिए Himachal Pradesh public service commission की तरफ से इस एडवर्टाइजमेंट को रिलीज़ किया गया है। एडवर्टाइजमेंट की अगर बात करें तो Himachal Pradesh administrative service combined competitive examination, it means जो HPAS का जो एग्ज़ाम की एडवर्टाइजमेंट या फिर नोटिफिकेशन आपके सामने आ चुकी है। डेट है 19/5/2021। आगे हम इसमें देखेंगे कब से ये फॉर्म फिल किए जाएंगे, कब इसकी लास्ट डेट है और कैसे इन फॉर्म को फिल किया जाए। तो सबसे पहले हम एडवर्टाइजमेंट नंबर को देख सकते हैं और लास्ट डेट की अगर बात की जाए तो इसकी जो लास्ट डेट रहेगी 15 जून 2021 को। ऑनलाइन फॉर्म फिल होने आपके शुरू हो चुके हैं, यानी कि आज 19/5/2021 आज से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल होने शुरू हो चुके हैं। और इसकी जो फ़ी की, जो आपकी ऑनलाइन फ़ी होगी उसको सबमिट करने की लास्ट डेट भी 15 जून 2021 है। इट मीन्स कि आपने जल्दी से जल्दी इन फॉर्म को फिल करना है लास्ट डेट से पहले। लास्ट डेट को आप मेंशन कर लें 15 जून 2021। उसके बाद इसमें जो ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन के बारे में जो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं वो रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं वेरियस पोस्ट के लिए, जो भी गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश के द्वारा फिल किया जा रहा है इनको HP administrative services combined competitive examination 2020 के द्वारा। इस ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट उसका लिंक आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसी लिंक से आप अपने जो ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आगे हम इसमें देखेंगे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में। सबसे पहली इंस्ट्रक्शन आयोग की तरफ से दी गई है कि जो भी कैंडिडेट इन पोस्ट को फिल कर रहे हैं सबसे पहले इस इंस्ट्रक्शन को आप केयरफुली पढ़ें जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद हम देखें जो कैंडिडेट आर मस्ट इंश्योर, सबसे पहले जो कैंडिडेट है वो अपनी एलिजिबिलिटी को सबसे पहले सुनिश्चित कर ले, जिसमें आपकी जो कैटेगरी होती है, एक्सपीरियंस, एज और एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो भी आपसे मांगी गई है उसको अच्छे से आपने फिल करना है। जिसमें आकि आपको जो कुछ एक जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, इसमें सबसे पहले एसेंशियल क्वालिफिकेशन में मैट्रिकुलेशन जो सर्टिफिकेट, टेंथ का सर्टिफिकेट आपको इसमें अपलोड करना पड़ेगा एज प्रूफ के लिए। उसके बाद category certificate, experience certificate to avoid, अगर आप इन सब जो सर्टिफिकेट को अपलोड नहीं कर पाते हैं तो आपका फॉर्म या फिर कैंडिडेचर को रिजेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद आप अपनी कैटेगरी वाइज इसमें देख सकते हैं, जो भी आपके पास जो सर्टिफिकेट होता है कैटेगरी वाइज उसको आप इसमें फिल करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो इंस्ट्रक्शन है इसमें, जो भी कैंडिडेट्स हमारे अदर स्टेट के हैं जो फिल करना चाहते हैं HPAS जो कंबाइंड एग्जामिनेशन 2020 को, वो सबसे पहले इंश्योर कर लें। अगर वो अदर स्टेट से रिजर्व कैटेगरी या फिर किसी अदर कैटेगरी के हैं और हिमाचल प्रदेश में इस एग्ज़ाम को फिल करना चाहते हैं तो उनको ट्रीट किया जाएगा इस एग्ज़ाम के लिए जनरल कैटेगरी कैंडिडेट। उनको जो भी जो बेनिफिट मिलते हैं रिजर्वेशन या फिर फ़ी कंसेशन से रिलेटेड, वो उन्हें नहीं दिए जाएंगे। तो जो अदर स्टेट के कैंडिडेट इस बात को मेंशन या फिर इंश्योर कर लें। नेक्स्ट जो इंस्ट्रक्शन है, यही इंस्ट्रक्शन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि किस प्रकार से आपने इस फॉर्म को फिल करना है, कैसे आप अपनी नई आईडी को बनाएंगे, क्योंकि आपको पता होगा आपके पास ऑलरेडी ही पुरानी आईडी थी होगी। इस बार कमीशन ने उस पुरानी आईडी को बंद करके आप सभी कैंडिडेट को इंश्योर किया है कि आप नई आईडी पे ही फॉर्म फिल फिल करें, क्योंकि पुरानी आईडी पे आपके किसी भी प्रकार के फॉर्म फिल नहीं होंगे। इसलिए आपको सबसे पहले नई आईडी बनानी पड़ेगी, उसमें ही फॉर्म आपका फिल होगा। तो इसको मैं आगे आपको पूरी क्लियरिटी के साथ बता दूंगा कि किस प्रकार से इस आईडी को बनाया जाएगा, क्या-क्या इसमें जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे इस फॉर्म को फिल करेंगे। तो आगे हम इसमें देखेंगे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपने या फिर स्कैन डॉक्यूमेंट आपने इसमें अपलोड करने हैं। तो इसमें सबसे पहले जो स्कैन डॉक्यूमेंट टेंथ का मार्कशीट जो होती है टेंथ क्लास की, उसको एज प्रूफ के लिए इसमें अपलोड किया जाना ज़रूरी है। उसके बाद जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको पता होगा इस एग्जाम के लिए ग्रेजुएशन है, तो ग्रेजुएशन की जो भी मार्कशीट या फिर कंसोलिडेटरी मार्कशीट होती है उसकी स्कैन कॉपी आपने इसमें अपलोड करनी है। उसके बाद जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसकी कॉपी भी आपने इसमें अपलोड करनी है, चाहे इसमें S C, S T, O B C, E W S, ex serviceman या फिर बार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसकी आपको सर्टिफिकेट या कॉपी इसमें अपलोड करनी पड़ेगी। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट आपने इसमें अपलोड करना है वो रहेगा बोनोफाइड हिमाचली। ये बोनोफाइड हिमाचली डॉक्यूमेंट वही अपलोड करेंगे जो बिलोंग करते हैं रिजर्व कैटेगरी से। उसके बाद हम देखते हैं जो कैंडिडेट जो अप्लाई करना चाहता है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से, उसको अपने इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट को इसमें सबमिट करना पड़ेगा, उसकी जो कॉपी होती है उसमें आपको अपलोड करनी पड़ेगी। नेक्स्ट इसमें जो कैंडिडेट्स बिलोंग करेगा ex serviceman of Himachal Pradesh से, will have to furnish discharge जो सर्टिफिकेट होता है एक्स सर्विसमैन का, उसको भी इसमें अपलोड करना पड़ेगा। ये थी लिस्ट कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने जिसके भी स्कैन डॉक्यूमेंट आपको इसमें अपलोड करने पड़ेंगे। नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे पोस्ट डिटेल के बारे में, कौन-कौन सी पोस्ट है, कितनी इसमें टोटल पोस्ट है। सबसे पहले हम इसमें देखेंगे जो डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल की तरफ से इसमें नेम ऑफ पोस्ट का नाम है Himachal Pradesh administrative services, H P A S की कुल पोस्ट इसमें रहेगी आठ पोस्ट। कैटेगरी वाइज अगर इन पोस्ट को देखा जाएगा तो इसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चार और उसके बाद अनरिजर्व कैटेगरी में ही hearing impaired of Himachal Pradesh उनके लिए एक पोस्ट है। उसके बाद अनरिजर्व कैटेगरी में ex serviceman of Himachal Pradesh के लिए भी एक पोस्ट और शेड्यूल कास्ट और ओबीसी के लिए एक एक पोस्ट रहेगी। कुल जो HPAS की जो कुल पोस्ट इस बार है वो है आठ। पे स्केल को आप देख सकते हैं कि कौन क्या इसमें पे स्केल है और ग्रेड पे है। नेक्स्ट डिपार्टमेंट के बारे में हम देखेंगे जो पोस्ट है food civil supplies and consumer affair department में पोस्ट का नाम है डिस्ट्रिक्ट कंट्रोलर। टोटल पोस्ट एक पोस्ट है, वो भी अनरिजर्व ये पोस्ट रहेगी। उसके बाद होम अफेयर में देखें तो होम डिपार्टमेंट में हिमाचल प्रदेश पुलिस कुल पोस्ट इस बार चार है, जिसमें कि दो अनरिजर्व रहेगी। उसके बाद अनरिजर्व एक्स सर्विसमैन के लिए एक पोस्ट, नेक्स्ट है शेड्यूल ट्राइब ऑफ हिमाचल प्रदेश के लिए इसमें एक पोस्ट रहेगी। अगला है इसमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट में तहसीलदार की भी एक पोस्ट है जो कि रिजर्व रहेगी, unreserved ex serviceman of Himachal Pradesh की ये बैकलॉग की पोस्ट जो है ये ex serviceman of Himachal Pradesh में ही फिल की जाएगी। उसके बाद कोऑपरेशन डिपार्टमेंट में आप देख सकते हैं पोस्ट का नाम है असिस्टेंट रजिस्ट्रार। असिस्टेंट रजिस्ट्रार की इसमें कुल दो पोस्ट है, वो भी अनरिजर्व ये पोस्ट रहेगी। टोटल अगर देखें तो पांचों इन डिपार्टमेंट मिला के इन पोस्ट की जो कुल संख्या है वो है सोलह। तो सोलह पोस्ट पे ये जो कंबाइंड जो हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव कंबाइंड जो एग्ज़ाम 2020 कंडक्ट किया जाएगा, कुल पोस्ट इसमें 16 रहेगी। बाकी कमीशन की तरफ से ये भी मेंशन किया गया है कि इन पोस्ट में जो बढ़ोतरी या फिर कटौती हो सकती है। तो कुल अभी अभी के लिए जो कुल पोस्ट है वो है सोलह, पाँच डिपार्टमेंट में अलग अलग जो पोस्ट इसमें है। तो नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में। अगर आप इस एग्ज़ाम को में अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में पता होना चाहिए, जिसमें कि सबसे पहले कैंडिडेट जो कि must be citizen of India, उसे भारत का नागरिक होना आवश्यक है। और उसके जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूंगा मैं इसमें, तो उसमें सबसे पहले जो बैचलर डिग्री या फिर इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपके पास होनी आवश्यक है। उसके बाद अदर जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशन है आप अपने हिसाब से इसमें पढ़ सकते हैं जब भी आप इसको पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं। नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे एसेंशियल क्वालिफिकेशंस के बारे में या फिर डिजायरेबल क्वालिफिकेशन के बारे में। इसमें आपको नॉलेज होना चाहिए कस्टम का, मैनर का, जो डायलेक्ट्स होती है हिमाचल प्रदेश की, उसके बारे में आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना ज़रूरी है। ये मैं आपको बताना चाहूँगा एज लिमिट्स के बारे में। अगर आप इस एग्ज़ाम को फिल या फिर अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको एज लिमिट्स के बारे में पता होना आवश्यक है कि इसमें क्या इसमें मिनिमम एज रहेगी और क्या इसकी मैक्सिमम एज होती है। मिनिमम एज की अगर बात करूँ वो रहती है इक्कीस वर्ष, ट्वेंटी वन ईयर, और मैक्सिमम एज इसमें होती है थर्टी फाइव ईयर्स। अगर आप एक जनवरी 2021 को अगर आपकी एज 21 वर्ष कंप्लीट हो चुकी है तो आप इस एग्ज़ाम को फिल करने या फिर अप्लाई करने के लिए पूरी तरह से एलिजिबल हैं। तो अगर आपकी एज लिमिट या फिर अपर एज लिमिट में देखें, आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर 1 जनवरी 1986 के बाद है, 1 जनवरी 1986 के बाद अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ या फिर 35 ईयर आपकी कंप्लीट तब तक नहीं हुई है तो आप इस एग्ज़ाम को ईजिली फिल कर सकते हैं अगर आप बिलोंग करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी से। नेक्स्ट इसमें हम देखेंगे, इसमें कहा है कि जो अपर एज लिमिट में 35 ईयर जो age limit upper age limit है उसमें रिलैक्सेशन दी जाएगी लगभग पाँच साल की। पाँच साल की इसमें रिलैक्सेशन दी जाएगी रिजर्व कैटेगरी में। उसमें कैटेगरी की अगर बात करूँ तो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या फिर ओबीसी, Person with disabilities and children, grand children of freedom fighters, ये सब अगर आप इन सब में से बिलोंग करते हैं तो आपको जो अपर एज लिमिट में फाइव ईयर की जो इसमें रिलैक्सेशन दी जाएगी। तो आगे इसमें मेंशन किया गया है कि provided further the government servant, जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट है who is holding substantive officiating contractual appointments in the Himachal Pradesh government और high court of Himachal Pradesh, court subordinate या फिर अदर जिसमें पब्लिक सर्विस सेक्टर अंडरटेकिंग कॉरपोरेशंस, कुछ एक जो बैंक्स होते हैं सब्सटेंशियली ऑन जिनको हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट उसको ऑन करती है, तो वो भी कैंडिडेट्स इसके फॉर्म के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन वही है कि ग्रेजुएशन आपके पास होनी ज़रूरी है। उनकी जो एज लिमिट में अगर बात करें तो 45 ईयर से ज़्यादा उनकी एज नहीं होनी चाहिए। Has not attain the age of 45 year. First January 2021 को आपकी जो एज 45 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी एज 45 ईयर है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ में इन्होंने मेंशन किया है कि in case of Himachal Pradesh police services, जो कि class one gazetted in the department of home और डिस्ट्रिक्ट कंट्रोलर की जो पोस्ट है ये भी class one gazetted in the department of food civil supplies and consumer affair. अगर जिन जो गवर्नमेंट सर्वेंट के बारे में मैंने ऑलरेडी मेंशन किया है, तो अगर इन सर्विसेज में आते हैं तो आपकी जो अपर एज लिमिट इसमें रहेगी 42 ईयर, इसको आप अच्छे से मेंशन कर लें। अदर सर्विसेज के लिए आपकी जो अपर एज लिमिट 45 रहेगी, इन दो सर्विसेज के लिए आपकी जो मैक्सिमम एज रहेगी 42। आगे जो इसमें इंस्ट्रक्शंस है वो आप खुद देखेंगे। जैसे आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, फॉर्म फिल करने से पहले जो अदर जो इंस्ट्रक्शंस है इसको भी आपने देखना। आगे हम इसमें देखेंगे एग्जामिनेशन स्टेशन या फिर सिटीज़ के बारे में कि किस सिटीज़ या फिर किस स्टेशन में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले बिलासपुर है, चंबा, हमीरपुर, कांगड़ा, धर्मशाला, पालमपुर, मंडी, शिमला, नाहन, सोलन, ऊना और सुंदरनगर। ये आपके पास जो एग्जामिनेशन सेंटर रहेंगे जिनको मेंशन किया गया है यहाँ पे। तो आप अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से इसमें चूज़ करेंगे। तीन प्रेफरेंस आपको इसमें दी जाएगी। नियर बाई जो भी आपके पास एग्जामिनेशन सेंटर है उसको फर्स्ट प्रेफरेंस पे, उसके बाद जो अदर सेंटर है, तीन सेंटर आपको इसमें चूज़ करने पड़ेंगे। इसमें आगे रहेगा कि HowToApply, किस तरह से इस online application recruitment application form को फिल किया जाए या फिर अप्लाई किया जाए। इसका मैं पूरा प्रोसीजर आपको आगे बताने वाला हूँ। इससे पहले हम अदर जो इंस्ट्रक्शन इसमें देख लेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम देख सकते हैं जो रिटन एग्जामिनेशन के लिए ऑप्शनल सब्जेक्ट, एक ऑप्शनल सब्जेक्ट आपने इसमें चूज़ करना है। आप इस लिस्ट को यहाँ से देख सकते हैं जिसमें कि Indian history, political science and international relation, mathematics, statistics, economics, उस प्रकार से जो भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है आपने एक ऑप्शनल सब्जेक्ट इसमें चूज़ करना है। आगे मैं आपको इसमें बताना चाहूँगा, आपने जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका है उसको आपने केयरफुली चूज़ करना है, क्योंकि कमीशन ने इसमें मेंशन किया है कि आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट एक बार चूज़ हो जाता है उसमें किसी भी प्रकार की चेंजिंग आगे नहीं की जाएगी। इसलिए ऑप्शनल सब्जेक्ट को चूज़ करते समय पूरे ध्यान से इस ऑप्शनल सब्जेक्ट को चूज़ करें।
नेक्स्ट हम एग्जामिनेशन फ़ीस के बारे में देखेंगे कि कितनी फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी इस एग्ज़ाम को भरने के लिए। सबसे पहले हम इसमें जनरल कैटेगरी को लेंगे। जनरल कैटेगरीज को की जो फ़ीस रहेगी वो है फोर हंड्रेड रुपीज़, चार सौ रुपये फ़ी रहेगी जनरल कैटेगरी की। सेकंड पे आता है कैंडिडेट्स ऑफ अदर स्टेट्स, जो कैंडिडेट्स अदर स्टेट से हैं, दूसरे राज्य के हैं, जिसमें कि इंक्लूड रिजर्व कैटेगरी, अगर वो रिजर्व कैटेगरी के भी हैं या फिर कैंडिडेट्स अदर स्टेट, उनकी फ़ीस भी रहेगी फोर हंड्रेड। नेक्स्ट इसमें जो बिलोंग करते हैं candidate S C of Himachal Pradesh, S C, S T, O B C, Himachal Pradesh, E W S या फिर अदर इसमें एक्स सर्विसमैन, ओ बी सी को देख सकते हैं, तो उनकी जो फीस रहेगी इसमें हंड्रेड रुपीज़। फोर्थ नंबर पे इसमें है कि ex serviceman of Himachal Pradesh, ex serviceman who are relieved from the defence services after completion of the normal tenure, जो ब्लाइंड हैं, विजुअली इम्पेयर्ड हैं या फिर फीमेल कैंडिडेट्स हैं, इन सभी कैंडिडेट्स के लिए इस एग्ज़ाम को अप्लाई करने के लिए किसी भी प्रकार की फ़ी नहीं होगी। It means कि ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। फीमेल कैंडिडेट्स और अदर एक्स सर्विसमैन, आपकी जो भी फ़ी इसमें पेड होगी वो आपको ऑनलाइन मोड से ही आपको इसमें पे करनी पड़ेगी एक ई पेमेंट गेटवे के द्वारा। उसके बाद भी अगर आपकी किसी भी प्रकार की क्वेरीज रहती है तो आप कमीशन को कॉल कर सकते हैं। उसमें आपकी जो वर्किंग डे होता है टेन से दस बजे से आप पाँच बजे के बीच में आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे उनके नंबर या फिर ईमेल पे उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आगे इसमें कहा गया है कि आपका जो एडमिशन है उसको रिजेक्ट भी किया जा सकता है अगर आपने अधूरा फॉर्म इसमें रखा है या फिर आपने इसमें फ़ी सबमिट नहीं की है या फिर scan photograph, scan signature, other जो भी डॉक्यूमेंट आप इसमें अगर अपलोड नहीं कर पाते हैं तो आपका जो एडमिशन रिजेक्ट किया जा सकता है। इसमें जितने भी जो भी सर्टिफिकेट आपसे मांगे हैं उन सभी की जो स्कैन कॉपी आपने इसमें अपलोड करनी है, नहीं तो आपका जो फॉर्म इसमें रिजेक्ट भी किया जा सकता है। आगे हम इसमें देखेंगे सिलेबस के बारे में कि प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए सिलेबस क्या रहता है, कितने इसमें पेपर होते हैं। जो प्रीलिम्स का जो टोटल पेपर में अगर बात करें तो दो पेपर इसमें होते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप्स के, मल्टीपल चॉइसेस के क्वेश्चन रहेंगे। पहला जो पेपर होता है वो जनरल स्टडीज़ का। जनरल स्टडी में टोटल इसमें मार्क्स रहते हैं, 200 मार्क्स का ये पेपर होता है। 100 क्वेश्चन, 100 जो क्वेश्चन होते हैं, जो ईच जो क्वेश्चन होता है वो कैरी करता है दो मार्क्स, टू मार्क्स कैरी करेंगे। नेगेटिव मार्किंग की अगर बात करें तो उसमें वन थर्ड, वन थर्ड आपकी इसमें नेगेटिव मार्किंग रहती है, तो आपको काफ़ी केयरफुली इन क्वेश्चन को देखना होता है। इसी फर्स्ट जो पेपर जनरल स्टडी के बेसिस पे ही आपकी सिलेक्शन होती है मेंस एग्जाम के लिए। तो दूसरा इसमें रहता है एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट भी 200 मार्क्स का ही रहता है, इसी इसमें भी 100 क्वेश्चन रहते हैं और प्रत्येक जो क्वेश्चन होते हैं वो दो मार्क्स के होते हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी वन थर्ड रहती है।
तो पेपर सेकंड एप्टीट्यूड टेस्ट की अगर बात करूँ, ये आपको जस्ट क्वालिफाई करना पड़ता है। Thirty three percent it means कि सिक्सटी सेवन पॉइंट समथिंग आपको इसमें मार्क्स लाने पड़ते हैं, तभी आप इस पेपर को क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर आप एप्टीट्यूड टेस्ट को क्वालिफाई नहीं कर पा, पाते हैं तो आपकी जो मेंस एग्जामिनेशन के लिए सिलेक्शन इसमें नहीं होगी। मेरिट की अगर बात करूँ, मेरिट के बारे में मैंने आपको बता दिया, वो बनती है आपकी सिर्फ पेपर वन के बेसिस पे। Paper two aptitude test just qualify करना पड़ता है आपको। सिलेबस इसमें आप देख सकते हैं, जनरल स्टडीज़ का सिलेबस क्या है। इसमें history, geography, political, art and culture, socio economic development of Himachal Pradesh, उसी प्रकार आप करंट अफेयर से रिलेटेड देख सकते हैं, इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। बाकी आपको जो सिलेबस आपकी इस पीडीएफ में पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा कि किस अकॉर्डिंग आपने प्रीलिम, प्रीलिम्स एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है। सेकंड पेपर एप्टीट्यूड टेस्ट के बारे में आप इसमें देख सकते हैं, जिसमें कि comprehension, interpersonal skills including the communication skills, English language comprehension skill tenth level पे आपसे रहती है। आप इस सिलेबस को यहाँ से देखकर अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से तैयार, तैयारी कर सकते हैं। बाकी अदर मैंने इसमें आपको ऑलरेडी बता दिया है कि पेनल्टी वो रहती है one third, one third penalty या फिर ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री परसेंट आपकी जो नेगेटिव मार्किंग पर क्वेश्चन इसमें रहेगी अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है। उसके बाद टाइमिंग की अगर बात करें तो पेपर वन, पेपर वन में भी आपके पास दो घंटे होंगे और जो एप्टीट्यूड टेस्ट में भी आपके पास दो घंटे होंगे। तो दो घंटे में आपने इन सौ क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। उसके बाद अगर आप मेंस एग्ज़ाम में एडमिट होते हैं, मेंस एग्ज़ाम में एडमिट होने के लिए एक पोस्ट के लिए ट्वेंटी टाइम, ट्वेंटी टाइम जो कैंडिडेट्स को मेंस एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाता है। मेंस एग्ज़ाम के बारे में आपको मैंने बता दिया कि जितनी भी हमारे पास पोस्ट होगी उसका ट्वेंटी टाइम मेंस एग्ज़ाम या फिर मेंस रिटन एग्ज़ाम में पहुंचेंगे। रिटन एग्ज़ाम की अगर बात करें तो इसमें फर्स्ट आपको कंपलसरी पेपर, सेकंड इसमें होते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट्स। कंपलसरी पेपर में अगर देखें तो छः पेपर आपके इसमें रहेंगे। फर्स्ट है इंग्लिश, हिंदी, थर्ड इसमें एसे का रहेगा और तीन जो पेपर होंगे वो होंगे जनरल स्टडीज़ के, general study one, general study two, general study three. उसके बाद जो दो पेपर होते हैं, आपने जो ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका जो चूज़ किया होगा उसके आपके पास दो पेपर रहेंगे, पेपर वन और पेपर टू, और ईच जो भी पेपर होंगे वो कैरी करेंगे हंड्रेड मार्क्स। तो टू हंड्रेड मार्क्स के आपके ऑप्शनल रहते हैं। और जो कंपलसरी पेपर की अगर बात करें तो ये टोटल मार्क्स इसमें नाइन हंड्रेड के रहते हैं। तो ये है कंपलसरी और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के बारे में। कुल मिला के जो मेंस रिटन एग्ज़ाम आपके पास होता है उसमें रहेंगे आपके टोटल एट पेपर। सभी पेपर आपके डिस्क्रिप्टिव वे या फिर रिटन फॉर्म में ही होंगे। अगर आप मेंस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाते हैं तो आपको बुलाया जाता है पर्सनैलिटी टेस्ट के। इसी पर्सनैलिटी टेस्ट के बेसिस पे आपकी फाइनल सिलेक्शन होती है। इसमें मैंने आपको कंप्लीट बता दिया प्रीलिम्स, मेंस और पर्सनैलिटी टेस्ट के बारे में। अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि हमने किस प्रकार से इस फॉर्म को फिल करना है, how to fill. मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर के थ्रू आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपने इस फॉर्म को फिल करना है, कहाँ से आपने इस फॉर्म को फिल करना है। तो आते हैं अब अपने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर।
तो अब हम अपने मेन जो टॉपिक है कि किस प्रकार से इस फॉर्म में अप्लाई किया जाए, कैसे इस फॉर्म को फिल करें। आपके पास चाहे मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, आप किसी भी तरह से इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपने करना है जो कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप क्रोम ब्राउज़र या फिर आपके पास जो भी ब्राउज़र है इस पर ओपन कर सकते हैं। क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको इसमें जो पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। इसको आप चाहे सिंपल मोड में रख सकते हैं या फिर इसको डेस्कटॉप मोड में भी इसको ओपन कर सकते हैं। डेस्कटॉप मोड में थोड़ा इसमें टाइम लग जाता है ओपन होने में। जैसे ये ओपन हो जाती है, आपने डायरेक्ट इसमें जो फॉर्म अप्लाई करना है, अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन registration पे आपको जाना पड़ेगा। तो जैसे ही हम ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन पे जाते हैं, हमारे पास सबसे पहले ये फॉर्म खुल जाएगा। इसमें हमने क्या करना है, सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन इसमें रहेगा न्यू registration का। हमने न्यू registration पे ओपन करके इसमें क्लिक करना है। आपके पास कुछ एक टर्म एंड कंडीशंस इसमें आएगी कि, कि why registering on the website on one time registration I agree to abide by the terms and condition of usage of the website set by the commission. इसमें जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसको आपने अच्छे से इसको पढ़ना है। उसके बाद आप न्यू registration में जाते ही सबसे पहले हमने इसमें जो एक रजिस्टर्ड ईमेल आईडी को इसमें फिल करना है। जैसे हम इसमें रजिस्टर्ड ईमेल आईडी को फिल करते हैं, उसके बाद जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपके पास होगा उसको भी आपने इसमें फिल करना है। आपसे नेक्स्ट पूछा जाएगा एक सिक्योरिटी क्वेश्चन के रूप में। उस क्वेश्चन को आप इसमें देख सकते हैं, कोई भी एक क्वेश्चन को चूज़ करके और उसका जो सिक्योरिटी आंसर इसमें फिल कर सकते हैं। उसके बाद फिर हमारे पास ऑप्शन आएगा पासवर्ड का। आगे आप इसमें फिल करेंगे पासवर्ड को। पासवर्ड आपके पास मिनिमम आठ से पंद्रह कैरेक्टर का होना चाहिए, जिसमें कि सबसे पहले एक जो वर्ड होगा कम से कम एक वर्ड इसमें अपर केस का होना चाहिए। It means कि कैपिटल लेटर में एक वर्ड होना चाहिए। दूसरा इसमें एक शब्द इसमें लोअर केसेस में भी होना चाहिए, कोई भी लेटर आप इसमें लोअर केस में एक होना कंपलसरी है। उसके बाद वन वर्ड आपके पास न्यूमेरिक वैल्यू में होनी चाहिए, वन टू थ्री फोर करके कोई भी आपके पास वैल्यू इसमें रहनी चाहिए। फोर्थ इसमें जो एक स्पेशल करेक्टर आपका इसमें होना चाहिए, तभी उसके बाद आपके जो पासवर्ड इसमें सेट हो जाएगा और कंफर्म कर देना है। उसके बाद जो सिक्योरिटी की है, जो भी ऑप्शन है आपके पास उसको फिल करके इसमें रजिस्टर कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म पासवर्ड कर लेते हैं, उसके पास आपके बाद पास जो सिक्योरिटी की होगी, आपके पास जो भी शब्द है उसको फिल करना है और एग्री कर लेना है टर्म एंड कंडीशन को, फिर इसको रजिस्टर कर देना है। आपके पास इस तरह का जो एक पोस्टर आएगा कि are you sure you want to register with the following details, जो ईमेल आईडी है आपकी और जो कंफर्म मोबाइल नंबर है। अगर आपका ये सब कुछ सही है तो आपने इसमें कंफर्म या फिर यस कर देना है।
आप इसको यस कर देते हैं, आप कंप्लीटली इसमें रजिस्टर्ड हो जाते हैं। आपको दिखे दिखेगा कि रजिस्टर्ड सक्सेसफुली, और आपको कहा जाएगा जो जो भी ईमेल आईडी आपकी है उसको आपने ओपन करना है। वहाँ पे आपको एक एक्टिवेशन लिंक आएगा उस ईमेल आईडी के ऊपर और एक ओटीपी भी आपको एक मोबाइल नंबर पे आ जाएगा। तो सबसे पहले आपने अब जाना है अपनी ईमेल आईडी पे। जैसे ही आप रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आते हैं, आपको एचपी पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक आपको लिंक मिल जाएगा। आपने क्या करना है, इस लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक को क्लिक करते हैं तो सब उसके बाद क्रोम ब्राउज़र फिर से एक्टिवेट करना है। मेल आईडी के एक्टिवेशन लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको जो अकाउंट एक्टिवेशन के लिए मोबाइल नंबर पे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपने इसमें ऐड करना है। जैसे आप इसको ओटीपी यहाँ लगा देते हैं तो उसके बाद आपने इसको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपकी जो ईमेल आईडी और पासवर्ड आपके सामने आ जाएगा। उस ईमेल और ईमेल आईडी और पासवर्ड को आपने सेव रखना है। जैसे आगे हम साइन अप करेंगे, साइन इन करेंगे तो वहाँ पे वो रजिस्टर ईमेल और जो हमने पासवर्ड डाला है वो लगेगा। तो हम अब आते हैं अपने साइन इन पे। तो जैसे ही आप साइन इन कर लेते हैं, आपके पास कुछ इस तरह का जो पोर्शन दिखने को मिलेगा, जिसमें सबसे पहले आपके पास पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए, तो सबसे पहले आपने एप्लीकेंट का नेम, जिस जो भी नेम है आपका वो आपने फिल करना है। उसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ रहेगी, डेट ऑफ बर्थ टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही आपको इसमें फिल करनी पड़ेगी। जो डेट ऑफ बर्थ टेंथ की मार्कशीट पे है वही डेट ऑफ बर्थ इसमें रहेगी। उसके बाद आगे हम इसमें जेंडर को सिलेक्ट करेंगे। अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। फादर नेम को आप इसमें फिल करेंगे, मदर नेम जो भी होगा उसको फिल करेंगे। उसके बाद अपने जो मैरिटल जो स्टेटस है, अगर आप अनमैरिड हैं तो अनमैरिड पे टिक करें, मैरिड है तो मैरिड पे, डाइवोर्स्ड है तो डाइवोर्स्ड पे। इसमें अगर आप अनमैरिड है तो फिर आप इसमें भरेंगे आइडेंटिफिकेशन मार्क। आपका कोई भी फेस में या फिर बॉडी में कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क है उसको आप इसमें फिल कर लेंगे। फिर आपके पास आएगा कि जो लिस्ट, जिस भी लिस्ट से आप बिलोंग करते हैं, सबसे पहले आप हिमाचल प्रदेश के अगर स्थायी निवासी हैं तो आपने डोमिसाइल ऑफ हिमाचल प्रदेश पे टिक करना है। उसके बाद अगर आप बोनोफाइड हिमाचली हैं इस पर भी आपका टिक रहेगा। टेंथ और प्लस टू अगर पास की है आपने हिमाचल प्रदेश के स्कूल से ही तो उस पर भी आपका टिक रहेगा। अगर आप इनमें से किसी भी जगह पे आपकी जो लिस्ट में कोई भी बिलोंग नहीं करते हैं तो आपका नन ऑफ these इसमें रहेगा। फिर आपसे स्टेट के बारे में पूछा होगा, हिमाचल प्रदेश के अलावा आप अगर अदर स्टेट से हैं तो आप इसमें अदर नन ऑफ these के बाद आपके वो ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। फिर आपके पास कैटेगरी क्लेम करने के लिए आएगा, आप जिस भी कैटेगरी से हैं आप उसको क्लेम कर सकते हैं। केयरफुली कैटेगरी को आप क्लेम करें। फिर जो सब कैटेगरी होती है, सब कैटेगरी को भी आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से ही चूज़ करें केयरफुली।
फिर आगे हम इसमें अगर देखें, फिर नेशनलिटी की बात आती है। नेशनलिटी तो इंडियन ही रहेगी इसमें। रिलीजन भी आपसे पूछा है, आप जिस भी रिलीजन को फॉलो करते हैं उसको आप इसमें डाल सकते हैं। माइनॉरिटी ग्रुप से अगर आप हैं तो आप माइनॉरिटी में यस और नो इसमें कर सकते हैं। उसके बाद अगर आ, आप रजिस्टर्ड हैं जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस से, तो आपने एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में जो रजिस्ट्रेशन अगर है तो आपने उसको यस करना है। फिर जो रजिस्ट्रेशन नंबर है जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस का, वो आपने इसमें अपलोड कर देना है। जैसे ही आप सभी इन जो डॉक्यूमेंट को फिल कर लेते हैं, आपके पास नीचे ऑप्शन आएगा सबमिशन का, आपने इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही वो सबमिट हो जाता है, आप जो दूसरे नंबर के इस प्रोसीजर पे आ जाते हैं, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। उसमें जो मैंडेटरी फील्ड पे ऑलरेडी आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा, अल्टरनेट जो ईमेल आईडी आपको उसमें डालनी पड़ेगी, वो आप इसको फिल करेंगे। इसमें कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जो आपका रहेगा उसको भी आप फिल करेंगे। फिर pin code, state, district, permanent address अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस के साथ सेम है तो आपने जस्ट सेम एज एबव के पास ही क्लिक करना है। अगर जो परमानेंट एड्रेस आपका डिफरेंट है तो आप उस एड्रेस को भी पूरा फिल करेंगे। फिर उसके बाद आप आगे इसको जो सबमिट करेंगे। तो आगे आते हैं हम नेक्स्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे। आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है आपने उसको क्रोनोलॉजिकली डालना है। उसमें सबसे पहले टेंथ की जो क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन की स्पेशलाइजेशन, बोर्ड, इंस्टीट्यूशन का नाम, सब्जेक्ट जो भी आपने जिस सब्जेक्ट में आपने टेंथ की है उसका नाम। उसके बाद आप इसमें जो रिजल्ट स्टेटस, कब ये आपकी टेंथ पास हुई है और कितने परसेंट में आपकी ये टेंथ हुई है। सर्टिफिकेट नंबर, मार्कशीट के ऊपर आपका एक सर्टिफिकेट नंबर होगा, उस सर्टिफिकेट नंबर को आपने इसमें फिल करना है। और उसी मार्कशीट पे नीचे की साइड आपके पास एक सर्टिफिकेट इशू, इशू करने का जो नंबर होता है वो भी आपने इसमें फिल करना है। उसी प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं टेंथ की हो गई, क्रोनोलॉजिकली प्लस टू की सेम प्रोसीजर वही रहेगा। इसमें आपने institution name, optional subject optional होंगे, जो रिजल्ट आपका status, certificate number, certificate issue, फिर आपके पास जो ग्रेजुएशन की कोई भी डिग्री बीए, बीएससी जो भी है आप इसको उसी तरह से फिल करेंगे क्रोनोलॉजिकली। इसके बाद अगर आपने कोई भी अदर जो एग्ज़ाम क्वालिफाइड किया है उसको आप अपडेट या फिर इसमें फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें डायरेक्ट नेक्स्ट में चले जाएंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट में जाते हैं तो फिर आपके पास ऑप्शन आएगा इमेज को अपलोड करने का। आपने अब इमेज को अपलोड करना है। इसमें सबसे पहले आपने जो नोट दिया है इसमें कि जो candidate required is upload the images of recent, recent photograph आपके होना चाहिए, सिग्नेचर होने चाहिए। उसके बाद इमेज जो भी आपने इमेज इसमें फिल करनी है वो जेपीजी फॉर्म में होनी चाहिए या फिर जेपीईजी या फिर पीएनजी फॉर्मेट में ही होगी। The photo of candidate should without cap और जो गॉगल, जो भी आपका फ़ोटो होगा उसमें विदाउट कैप, गॉगल या फिर इस तरह की कोई भी चीज़ इसमें अलाउड नहीं नहीं की जाएगी। तो सबसे पहले आपने इसमें इमेज या फिर फोटोग्राफ को फिल करना है, जो सिर्फ आपकी J P G, P N G या फिर J E P G format में ही होगी। उसी प्रकार जो सिग्नेचर भी आपने वैसे ही फिल करने हैं। मैं ऑलरेडी इसमें इसको फिल कर चुका हूँ। आपने जो लेटेस्ट फ़ोटो का कॉपी होगी आपकी, उसमें इसको फिल करना है। फिल करने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगा सेव एंड नेक्स्ट का। आपने नेक्स्ट जो पॉइंट पे पहुंचना है उसमें वर्क एक्सपीरियंस के पास। अगर आपके पास कोई भी वर्क एक्सपीरियंस है तो उसको आप लिख सकते हैं, उसकी जो सर्टिफिकेट होगा उसको भी डाल सकते हैं। मेरे पास कोई भी वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं इसमें नो करता हूँ। मैं आगे डायरेक्ट आता हूँ सेव एंड नेक्स्ट पे। जैसे ही मैं नेक्स्ट पे आ जाता हूँ तो जो मेरी क्वालिफिकेशन है उसको, उसके डॉक्यूमेंट मैंने अब अपलोड करने हैं। If you have multiple documents against the qualification, अगर आपके पास एक ही जो डॉक्यूमेंट के, एक ही जो क्वालिफिकेशन के अदर अदर डॉक्यूमेंट है, आपने उसको पीडीएफ फॉर्म में, सभी डॉक्यूमेंट की एक ही फॉर्म में, एक ही पीडीएफ में आपको अपलोड करने हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड, स्कैन डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, सभी डॉक्यूमेंट आपके होने चाहिए पीडीएफ फॉर्म में ही। सबसे पहले जो टेंथ का जो आपका डॉक्यूमेंट रहेगा, क्वालिफिकेशन स्पेशलाइजेशन ऑलरेडी हमने फिल कर चुके हैं। फिर उसमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आएगा। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, पीडीएफ आपकी बनी होनी चाहिए, फुल पीडीएफ ये होगी, स्कैन डॉक्यूमेंट होंगे, फिर इसमें आपने इसको अपलोड कर लेना है। मैं इसमें डॉक्यूमेंट ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। साइज़ के बारे में आपके पास ऑलरेडी दिया होगा, इसका कितना साइज़ इस पीडीएफ का होना चाहिए। एक्सेस भी इस पीडीएफ का साइज़ नहीं होना चाहिए। अगर एक्सेस में कोई पीडीएफ आ जाती है तो उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उसी प्रकार आप क्रोनोलॉजिकली इसमें जो क्वालिफिकेशन है उसको अपलोड कर सकते हैं। पहले टेंथ का, फिर आप ट्वेल्थ की, फिर उसके बाद जो ग्रेजुएशन या फिर अदर इक्विवेलेंट को उसमें अपलोड बारी बारी से कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का जो फॉर्मेट दिखने को मिलेगा। लास्ट में आपके पास पूरा ही इस प्रकार का ही होगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपने फिर आगे का काम करना है। अब तो जैसे ही मैं इन सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देता हूँ तो मेरी जो प्रोफाइल है हंड्रेड परसेंट इसमें कंप्लीट हुई होगी। उसमें ऊपर आपको लिखा है hundred percent of your profile has been completed, कि आपकी जो प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। तो जैसे ही हम सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेते हैं, हम दोबारा से लॉगिन उसमें हो जाते हैं, तो हमारी पूरी जो डिटेल आपके सामने आ जाती है। तो सबसे पहले हमने देखना है एडवर्टाइजमेंट के बारे में। एट प्रेजेंट में हमारे पास एडवर्टाइजमेंट जो आई है वो है Himachal Pradesh administrative services related. इसमें हम देख सकते हैं और यहाँ पर ऑप्शन आएगा अप्लाई के लिए। क्लोजिंग डेट और फ़ी क्लोजिंग डेट के बारे में आपको ऑलरेडी इसमें बता दिया गया है। तो आपने इस पर क्लिक करना है अप्लाई के लिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने फॉर्म आ जाता है। सबसे पहले आपने करना है जो सर्विस को चूज़।
कि किस किस सर्विस के लिए, कौन सी पोस्ट के लिए या फिर किस डिपार्टमेंट के लिए आपने प्रायोरिटी देनी है। इसमें सारी अगर बात करें तो सर्विस सारी क्लिक होगी। प्रायोरिटी की बात इसमें देते हैं, अगर आप HAS को पहली प्रायोरिटी देते हैं तो फिर आपको पहली नंबर पे इसको करना पड़ेगा। जैसे कि मैं प्रायोरिटीज़ पे सेकंड पोजीशन पे दूंगा एच, HPS को, तो दूसरे नंबर पे। उसके बाद मेरी थर्ड प्रायोरिटी रहेगी कोऑपरेशन में असिस्टेंट रजिस्ट्रार या फिर डिस्ट्रिक्ट कॉन्ट्रैक्टर कंट्रोल कंट्रोलर में से एक, तो मैं थर्ड प्रायोरिटी दूंगा इसे। उसके बाद अगर फोर्थ प्रायोरिटी की बात करूँ, मैं असिस्टेंट रजिस्ट्रार को फोर्थ प्रायोरिटी पे रखूँगा और तहसीलदार की जो पोस्ट है उस पर मैं फिफ्थ प्रायोरिटी पे रखूँगा। उसके बाद आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म वेरियस डिपार्टमेंट के लिए इसमें ऑलरेडी फिल होता है। अब आपने जो एग्जामिनेशन सेंटर के लिए प्रेफरेंस देनी है, तो सबसे पहले मैं अपनी प्रेफरेंस तो इसमें आप अपने एरिया वाइज प्रेफरेंस दे सकते हैं, तो मैं इसमें पहली मंडी देता हूँ। सेकंड प्रेफरेंस की बात करें तो आप सेकंड प्रेफरेंस भी देख सकते हैं जो आपकी और नज़दीक है, तो मैं उसमें सुंदरनगर देता हूँ। थर्ड प्रेफरेंस इसमें मेरी रहती है बिलासपुर। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो इसके आप बाद आपको आएगा नंबर ऑफ़ चांसेस अवेल्ड, कि अभी तक आपने कितने चांसेस दे चुके हैं। तो मैं इसमें अपने हिसाब से जितने आपके चांसेस हो चुके हैं उतने चांसेस आपको यहाँ भरने पड़ेंगे। नेक्स्ट, उसके बाद आपको एक ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करना है। जो भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट रहेगा जो है उसको आप केयरफुली चूज़ करेंगे, क्योंकि एक बार अगर आपने चूज़ कर दिया तो उसके बाद कोई भी इसमें चेंजिंग नहीं होगी। तो ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करना है। मैंने इसमें हिस्ट्री ऑप्शनल सब्जेक्ट को चूज़ किया है। आपने काफ़ी केयरफुली इसको चूज़ करना है क्योंकि चेंजिंग इसमें नहीं होगी। उसके बाद इसमें आप आगे देख सकते हैं जो डिटेल आपने पहले ऑलरेडी फिल कर चुकी है वो आपके सामने आ जाएगी। इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आप इसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर एडिट के ऑप्शन आपके पास मिल जाएंगे। तो आपने इसको एडिट करना है या फिर कर सकते हैं। अगर करना चाहते हैं तो आप यहीं पे एडिट इसको कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास जो एडिशनल क्वालिफिकेशन, ये सभी डॉक्यूमेंट आप ऑलरेडी अपलोड कर चुके, तो ये इसकी डिटेल भी आपके पास आ जाएगी। अगर आपके पास कोई अदर जो mandatory in subject of eligibility से रिलेटेड कोई भी अदर डॉक्यूमेंट है तो उसको भी आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। अगर नहीं है तो, तो आप इस पर नो का ऑप्शन कर सकते हैं। Have you ever been declared debarred disqualified from any examination conducted by any recruitment agency, कि आपको इससे पहले कहीं ऐसे डिस्क्वालीफाई एग्ज़ाम से किया गया हो या इस तरह का कुछ अगर आपका है तो आप अपने हिसाब से यस, यस या फिर नो कर सकते हैं। तो मैं इसमें नो करूँगा। उसके बाद आपने डिक्लेयर करना है। इसमें पूरा लिखा होगा कि मैं जितनी भी मैंने सभी जो टर्म एंड कंडीशन को अच्छे से पढ़ा है, मैंने अपने फॉर्म को पूरी तरह से केयरफुली भर लिया है, तो उसको मैं क्लिक करूँगा। ये क्लिक हो जाएगा।
तो उसके बाद आपके सामने इस तरह का एक ऑप्शन आएगा। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक दिखेगा, जिसमें लिखा होगा please scroll down up to last page document and accept the undertaking. इसमें आपने जो भी अंडरटेकिंग है उसको एक्सेप्ट करना है, तो फिर आपकी आगे जाएगी, प्रोसीड होगा। ये आपका आगे प्रोसीड हो गया है। तो अब आपने इसमें सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसीड करने के बाद आपने इसको सबमिट कर देना है। आगे आपसे पूछा जाएगा कि आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं, क्योंकि इसके बाद कोई भी एडिट या फिर चेंजिंग इसमें नहीं होगी। अगर आपको आपका फॉर्म बिल्कुल सही है तो इसमें यस यस कर दीजिए, आपका जो फॉर्म सबमिट पूरी तरह से हो जाएगा। डायरेक्ट आप फिर पेमेंट के लिए फ़ी जो भी होगी आपकी कैटेगरी वाइज, वो पेमेंट के लिए आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपने इसको भी सबमिट कर देना है। यहाँ भी आपसे इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा, इसको भी यस करेंगे। फिर जिस भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो आप उस तरह से पेमेंट इसमें कर सकते हैं। पेमेंट मोड या फिर ई बैंकिंग के थ्रू या फिर मैनुअली भी कर सकते हैं। इसमें मैं ई बैंकिंग के थ्रू या फिर मैनुअली इसमें ई बैंकिंग को चूज़ करूँगा। तो सबसे पहले आपने बैंक को चूज़ करना है। मैं यहाँ पे बैंक को अपने हिसाब से चूज़ कर रहा हूँ। तो उसके बाद जो सिक्योरिटी कोड है यहाँ पे, इसको आपने इसमें फिल करना है। सिक्योरिटी कोड को फिल करने के बाद आप इस पेमेंट में आगे बढ़ सकते हैं। तो पेमेंट में आगे बढ़ते ही आपको इस प्रकार का कुछ एक दिखेगा कि आप S B I net banking से या फिर अदर बैंक से या फिर किसी अदर बैंक से कोई भी पेमेंट करना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले जो नेट बैंकिंग को लूँगा, नेट बैंकिंग में अपने हिसाब से मैं इसको इसमें फिल कर दूँगा, लॉगिन हो जाएगी। तो जैसे ही आपकी फ़ी सबमिट हो जाती है, कुछ टाइम बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा फ़ी पेड। जैसे ही आप होम पे आ जाते हैं तो आपके पास नीचे एप्लीकेशन स्टेटस होगा, उस पर क्लिक करने के बाद आपने जो फॉर्म फिल किया है उसकी पूरी डिटेल एक पीडीएफ फॉर्म के रूप में आ जाएगी। इसको आप इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास भी रख सकते हैं या फिर इसका पीडीएफ आप अपने पास रख सकते हैं। इसमें टोटल जो जो आपकी फ़ी पेमेंट और फिर फॉर्म सब कुछ इसमें डिटेल होगी। ये थी इस फॉर्म को फिल करने की पूरी प्रोसीजर या फिर पूरी प्रोसेस। आशा करता हूँ कि आपको ये पूरी प्रोसेस समझ आई होगी। अगर इसके बाद भी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई इसमें क्वेरीज होगी या फिर कुछ कमियां लगी होगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो उस लेक्चर को Like करें, comment करें और शेयर करें। साथ ही चैनल को Subscribe करना ना भूलें। बाकी आप अपना और अपनों का ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।